एक बार हम मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गए थे, हमको मिल गया सभी दो कैटेगरी का, एगो ये एगो ये। <laughs> भाई साहब हम बोले कि नहीं बोले समझ में नहीं आता है। सुनिए ध्यान से यहाँ पे। एक होता है सिया, सुन्नी, वहाबी। अरे इस टाइप का तीन होता है। अरे बहत्तर गो कैटेगरी है इसमें।
ये वैसे ही है जैसे जातियाँ हैं हमारे हिंदू धर्म में, वैसे ही।
हम आपको तीन गो मेन समझा दे रहे हैं। अभी बहुत ज़्यादा होता है। एक होता है वहाबी, एक होता है सुन्नी, एक होता है सिया। देखो भैया, इनका कहना है कि जो अल्लाह है वो सर्वश्रेष्ठ है, इनके अलावे आप किसी से कुछ मत मांगिए। जो कहता है अल्लाह कहता है, अल्लाह करता है। हमसे तो बवाले हो जाता है, हम हमसे ये लोग सब मिलते हैं तो भाई हम हम साइंस के हिसाब से सोचते हैं, ट्रेडिशनल हिसाब से सोचते हैं। सुन्नी कहते हैं कि भैया अल्लाह तो खुद ज़मीन पे नहीं आए, उन्होंने किसे भेजा था? प्रोफेट मोहम्मद साहब को। इसलिए सुन्नी लोग इन दोनों को मानते हैं। वो ये कहते हैं कि अल्लाह और मोहम्मद दोनों को मानना चाहिए, इनके सबसे करीबी मोहम्मद साहब थे। ये बात हकीकत भी है, उनका सबसे करीबी पैगंबर वही थे। सुन्नी सिया का क्या कहना है कि अल्लाह जो थे इनका सबसे करीबी कौन थे? मोहम्मद साहब। और मोहम्मद साहब के दो नाती थे लोग, एक का नाम था हसन और एक का नाम था हुसैन।
और दूसरा हुसैन।
हसन और हुसैन, इन्हीं के नाम पर मुहर्रम का त्यौहार मनाया जाता है। तो ये लोग ज़्यादा वैल्यू किसको दे देते हैं? इन लोग को दे देते हैं, हसन और हुसैन को वैल्यू दे देते हैं सुन्नी सिया लोग। और भी बहुत सारा नियम कानून है, अरे भाई साहब मत पूछिए, ये समझाइए नहीं पाइएगा आप, गजब टाइप का हो जाता है। एक बार हम मस्जिद में नमाज पढ़ने गए थे, हमको मिल गया सभी दो कैटेगरी का, एगो ये एगो ये। <laughs> भाई साहब हम बोले कि नहीं बोले समझ में नहीं आता है। सुनिए ध्यान से यहाँ पे। एक जो वहाबी वाले मिले तो कहते देखिए जब नमाज पढ़िए तो हाथ यहाँ मत रखिए, थोड़ा ऊपर रखिए, अब पैर ज्यादा फैलाइए। हम कहे आप हमको नमाज पढ़ना सिखा रहे हैं कि परेड करना सिखा रहे हैं? तो ये सुन्नी वाले भाई साहब कह रहे हैं कि नहीं नहीं हाथ थोड़ा नीचे कीजिए और पैर थोड़ा कम फैलाइए। अजब हाल है भैया, हम जिसमें कंफर्टेबल रहेंगे उसमें फैला लेंगे हम। अब भाई हमको मान लीजिए कि हम हम यहाँ रखना चाहते हैं तो हम आपसे पूछेंगे कि यहाँ रखे कि यहाँ रखे।
तो इस हिसाब से तो लंगड़ा या फिर जिसके हाथ नहीं है वो फिर प्रार्थना कर ही नहीं पाएगा।
अरे भाई आप बताइए, आपसे अगर कोई कहे कि आप मंदिर में जाते हैं पूजा करने तो ऐसे हाथ कीजिए, ऐसे। कोई कहेगा ऐसे, कोई कहेगा ऐसे। अरे भाई तुम कौन होते हो ऐसे वैसे बोलने वाले? हमारा जैसे मन करेगा हम ऐसे पूजा करें।
2013 में मैं ट्वेल्थ में था, जिसे आप हायर सेकेंडरी कह सकते हैं या फिर सीनियर सेकेंडरी, आप जो भी आप कहें, और मेरा बोर्ड एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आने वाला था। मैं हिंदू परिवार से हूँ, ब्राह्मण परिवार से हूँ। मेरे काफ़ी सारे मुस्लिम दोस्त और जुम्मे के दिन हम लोग ऐसे ही बैठे थे, दोपहर के सवा एक डेढ़ बजे थे, तो मेरे दोस्तों ने कहा कि चल तू भी चल वहाँ जा और तू वहाँ पर भी दुआ मांग ले। मैं वहाँ पर गया और मैंने वज़ू किया, तो मेरे साथ में अहमद थे, उनके भैया थे, जुबेर था। उन्होंने कहा कि तो बस तू वहाँ पर जैसे जैसे लोग कर रहे हैं वैसे वैसे करता जा, और अगर कुछ नहीं आता तो फिर हनुमान चालीसा पढ़ ले। बात एक ही है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है यार। तुम्हारा जो मन कर रहा है, तुम्हें बस अपनी आवाज़ को, अपनी प्रार्थना को उस अल्लाह या भगवान तक पहुंचानी है।
जरिया कैसा है वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है।
हम भी बोले भाई साहब आप क्या लिए दिमाग लगाते हैं? हमको जैसे कंफर्टेबल रहेंगे हम यहाँ हाथ बाँध सकते हैं हम यहाँ हाथ बाँध सकते हैं।
ऑब्वियस है।
अजब हाल। ये भाई साहब आए तो कहें कि दुआ नहीं मांगना चाहिए। अल्लाह तो सब दे ही रहा है दे देगा। यही कर रहा है कि दुआ मांगो। ससुरा पगला जाएगा आदमी। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ये लोग को समझा नहीं सकते हैं। किसी को भी जो धार्मिक कट्टरता आ गया ना आप उसको नहीं समझा सकते। तो ये सिया सुन्नी का मार हो गया है यहाँ पर। अब सऊदी अरब वगैरह वगैरह भी ज्यादातर ये लोग सुन्नी है इधर सिया है लोग यहाँ पर। तो ये देखिए यहाँ पर एक हैती विद्रोही है। विद्रोही का नाम क्या है? हैती। हैती विद्रोही जो होते हैं सब वो सिया जाति से आते हैं। क्या हुआ? कोई दिक्कत? अरे सिया सुन्नी के चक्कर में मत पड़ना रे भाई। चुपचाप नौकरी लो, काम खत्म करो। स्वर्ग नरक कुछ नहीं होता है। आपको सीधी सी बात बताते हैं ना भाई, आप हिंदू हो या मुसलमान या सिख ईसाई। सिख ईसाई जैन बौद्ध को समझाने की जरूरत नहीं है, वो बहुत विद्वान है वो लोग। मेन इनको मुसलमानों को और थोड़ा बहुत हिंदुओं को समझाने की जरूरत है। आप समझो भाई, मरने के बाद आपके धर्म का हिसाब नहीं होगा कि आपका धर्म अच्छा था कि आपका धर्म खराब था।
Right.
मरने के बाद आपके कर्म का हिसाब होगा। आप अच्छा कर्म किए थे तो सही है, गलत किए थे तो सही है, मत तो गलत है। आप बताइए कहीं लिखा है कि आपके धर्म का हिसाब होगा? किसी में भी आप कोई भी धर्म उठाइए, हर जगह यही लिखा है कि कर्म का हिसाब होगा। तो भाई आप हिंदू हो तो भी अच्छा कर्म करो, मुसलमान हो तो भी अच्छा कर्म करो, क्या मतलब बनता है इससे? अजीब चीज है। जैसे ग्रेजुएशन कई टाइप से होता है, कोई बीकॉम किया है वो भी ग्रेजुएशन, कोई बीएससी किया है वो भी ग्रेजुएशन, कोई बीए किया है वो भी ग्रेजुएशन। तो बात वही है, कोई हिंदू है वो भी मुसलमान है वो भी जैन बौद्ध, सब तो ग्रेजुएशन लेवल का मतलब एक समझने के लिए बता रहे हैं। बाकी लड़ने वाले कभी आप मना नहीं सकते, इसलिए आपको भी हम नसीहत देते हैं। अगर कोई आपसे बहुत रिजिड हो जाता है कि नहीं यही सही है तो आप उसे समझा नहीं सकते हैं। प्रणाम कीजिए, मुस्लिम है तो आदाब कीजिए और चलते बनिए वहां से, नहीं समझा सकते हैं।
निकल जाइए।
भैया नौकरी लो, सेटल हो, परिवार को चलाओ।
देखो कहानी सीधी सी है। इस वीडियो में मेरे हिसाब से आज खान सर ने कुछ भी गलत नहीं कहा है, लेकिन फिर भी कुछ महान लोग आएंगे फिर से कहेंगे आरएसएस का दल्ला। और कुछ नमूनों ने मुझे कहा था कि तू हलाला पे बहुत बोल रहा है, अगर तेरी हिम्मत हो तो नियोग प्रथा पर बोलकर बता। भाई मैं उसके ऊपर रिसर्च कर रहा हूँ और यकीन मान इस बार खान सर की वीडियो का सहारा नहीं लूंगा, खुद आके पूरे प्रूफ के साथ बताऊंगा। और अगर तुम्हें कुछ भी कहना है तो मेरी वाइफ की ये इंस्टाग्राम आईडी है, ये मेरी वाइफ का इंस्टाग्राम आईडी है, आप वहां पर आइए, मैं हर किसी को जवाब दूंगा अगर तुम्हें हिम्मत है सही तरीके से और सही सलीके से बात करने का, वरना चुप हो जाइए, कमेंट में लिखने से कुछ नहीं होता है। और एक बार सोच कर देखिए, अगर भारत और पाकिस्तान का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ तो फिर क्यों हिंदुस्तान में मुस्लिम रह रहे हैं? मतलब साफ था ना कि पाकिस्तान का बंटवारा बिना हुए भी हम लोग आजाद हो सकते थे, तो फिर क्यों नहीं हुए? रीजन साफ था कि नेताओं ने चाहा कि यार ये लोग धर्म के आधार पर अलग अलग बन जाए ताकि हमें कुर्सी मिल जाए, बस वही हुआ। तो क्या गारंटी है कि अगर यही धर्म के चक्कर में, इसी जाति के चक्कर में कल को फिर और लोग नहीं आएंगे, ये नेता नहीं आएंगे तोड़ने के लिए? तो जरूरत है ना सीधी सी कि भाई साहब एक हो जाओ, मानव बन जाओ ना, इंसान बनो। क्यों फिर जिहाद के चक्कर में चलते हो, फिर क्यों ये फिर कट्टरता लेकर आते हो? मैं दोनों धर्मों के लिए बोल रहा हूं, ऐसा मत समझिएगा। मूर्खों की संख्या आप में थोड़ी सी ज्यादा, इधर थोड़ी कम है, लेकिन है।
कुछ कहना तो कमेंट करो, साथ में फिर से कर रहा हूँ, अगर बात करनी तो इंस्टाग्राम आईडी पर आ जाओ, साथ में आप कमेंट में जय हिंद लिख सकते हो अगर आपको कुछ अच्छा लगा हो तो। वीडियो को शेयर करना मत भूलना और हाँ, पेज को फॉलो करना भी। जय हिंद, जय भारत।